हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगे कि प्रेगनेंसी में कौन सा फ्रूट खाना चाहिए जिससे आप और आपके बेबी दोनों हेल्थी रहें तो चलिए वीडियो को सुर करते हैं 1. कीवी कीवी में ज्यादा मातरा में फोलेक यानि फोलिक एचिट प्रेजेंट होता है जिससे प्रेगनेंसी के दौरान इंपोटेंट माना जाता है इनफैक्ट प्रेगनेंसी के दौरान फोलेक की कमी से आपके बच्चे में ब्रेन और रियर की हट्टी के प्रॉब्लम हो सक क्योंकि अम्रूद आयरन का अच्छा सोर से जो प्रेगनेंसी में होने वाले एनेमिया के रिस्क को काफी हद तक कम कर सकते हैं इसके अलावा इसमें विटमिन C की अच्छी मात्रा होती है जो आपकी इम्म्यूनिटी केफिटी को बुष्ट करता है नमबर थ्री चेरी चेरी में भरपूर मातरा में बिटमीन मिनरल और फाइबर प्रेजन्ट होता है और यह सब भी प्रोपर्टी प्रेगनेंट ओमेंड और उसके बेबी के गुरुवत के लिए जरूरी बाने जाते हैं इसके अ प्रेगनेंट महिला को कई तरह से फायदे पहुचा सकते हैं साथ ही इसका यूज प्रेगनेंसी में होने वाली कमचोरी उल्टी और मतली की प्रोब्लम से भी रिलीफ प्रोइड कर सकता है नमबर फाइब अनार अनार एंटियों गुडों से भरपूर होता है जो प्रेगने क्योंकि केले में पोटेसियम, फाइबर, कैलसियम, मैगनेसियम, स्लेनियम, आयरन, फॉलिट, आधी नियूट्रेशन पर जन्त होते हैं और यह प्रेगनेंट वुमेन को हल्थी रखने में इंपोर्टेंट रोल निभाते हैं इसके अलावा प्रेगनेंट महिलाओं में होने वाली मोर्निंग सीखनेस की कंप्लेन को भी दूर करने में हेल्प करता है तो दोस्तों यह थी पांच फाल जिनको आप प्रेगनेंसी में खा सकते हैं यह आप और आपके बच्चे दोनों के लिए हेल्थी रहेंगे तो अगर वीडियो अच्छे लगी होते वीडियो वीडि क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे कि हम प्रेगनेंसी से रिलेटन वीडियो को लाते रहते हैं थेंक्यू